Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आप भी इस तरह का hathoda bam बनाएं, वो भी घर में बड़े ही आसान तरीके से। इस hathoda bam को बनाने के लिए हमने ले लेनी है एक माचिस और माचिस की तिलियों का मसाला हमने इस तरीके से निकाल लेना है। माचिस की तिलियों का मसाला बड़े आसान तरीके से हाथों से ही निकल जाता है। तो इस तरीके से आपने जितना भी मसाला निकालना है आपने एक बार में ही निकाल लेना है। अगर आपने ज़्यादा hathoda bam बनाने हैं तो आपने क्या करना है कि माचिस की तिलियाँ ज़्यादा ले लेनी है, लेकिन मैंने यहाँ पे एक ही माचिस की तिलियों का यूज़ किया है। सिर्फ एक माचिस की तिलियों से दस पटाखे बनकर तैयार हो जाएंगे। अगर आपको हाथ से अच्छे से नहीं निकालना आ रहा है तो आपने क्या करना है कि इस तरह का चाकू ले लेना है और इस तरीके से घिसते हुए आपने माचिस की तिलियों के मसाले को निकाल लेना है। मैंने यहाँ पे आपको माचिस की तिल्ली के मसाला निकालने के दो तरीके बताए हैं, आपको जो भी बढ़िया लगे आप उसे यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स, आप अपने छोटे बच्चों के लिए माचिस की तिलियों के पटाखे इस तरीके से घर में बना सकते हो, बच्चे भी खुश हो जाएंगे और इन्हें बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता और ना ही ज़्यादा खर्चा होता है। ये बिल्कुल सस्ते में ही बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देखिए, मैंने माचिस की तिलियों के मसाले को निकाल लिया है और ये कितना सारा निकल कर तैयार हो गया है। आपने इन तिलियों को फेंकना नहीं है, आप इनसे कुछ बना सकते हो। अगर आप इन माचिस की तिलियों का कुछ बनाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। अब हमने माचिस को ले लेना है और माचिस के इस हिस्से को हमने काट कर अलग कर लेना है, क्योंकि इस हिस्से का यूज हमने करना है। माचिस के इस हिस्से में जहाँ पे हम तीली जलाते हैं ये हिस्सा बहुत काम का है, तो इसको हमने निकाल के ले लेना है। माचिस के इन दोनों हिस्सों को मैंने काट कर निकाल लिया है। अब हमने क्या करना है कि एक हिस्से के हमने पांच पीस कर लेने हैं। इन दोनों पीसों को काटकर हमारे पास दस पीस हो जाएंगे। अब आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें राउंड शेप में तैयार कर रही हूँ। आपने भी इस तरह से राउंड शेप बनाकर इनका तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जब आप इस तरह के पटाखे बनाकर घर में तैयार करेंगे तो आपके बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो देखिए, इस तरीके से मैंने इन्हें राउंड शेप देकर तैयार कर लिया है और हमारा मसाला भी तैयार है। अब हमने क्या करना है कि इस तरह की टेप ले लेनी है और देखिए इस तरह से फोल्ड करके टेबल पर हमने इसको चिपका देना है दोनों साइड से। ध्यान रहे कि चिपकाने वाला हिस्सा जो है वो ऊपरी वाली साइड में होना चाहिए। अब हमने माचिस के जो पीस किए हैं उनको लेना है और मसाले वाले हिस्से को इस तरीके से ऊपर वाली साइड में रखना है और चिपका देना है। अभी देखिए, मैंने पांच पीस चिपका दिए हैं और पांच पीस हमने बाद में चिपकाने हैं। अब हमने जो मसाला तैयार किया हुआ है इस तरीके से हमने इन पीसों के ऊपर रखते जाना है।
मसाला डालने के बाद भी देखिए हमारा मसाला बच गया है। अब हमने पीस को लेना है और मसाले वाले हिस्से को इस तरीके से नीचे वाली साइड में रखते हुए जाना है और टेप के पीस को लेना है और देखिए इस तरीके से इसके ऊपर हमने टेप को अच्छे से चिपका देना है और अच्छे से दबा देना है ताकि ये बिल्कुल भी बाहर ना निकले। मैं आपको hathoda bam दो तरीके से बनाना बताऊंगी। एक तरीका ये हो गया। अब हमने इसको इस तरीके से खींचकर निकाल लेना है और साइड साइड से काट देना है। अगर आप चाहें तो इसको बिल्कुल एक एक पीस भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इसको इस तरीके से पूरा साबुत ही रखा है। तो चलिए देख लेते हैं कि हथौड़ा पटाखा बनाने का दूसरा तरीका क्या है। तो देखिए मैंने उस बचे हुए मसाले को ले लिया है। अब हमने माचिस के इस वाले हिस्से को खरोंच कर जो इसमें मसाला लगा हुआ होता है उसे निकाल लेना है। मैंने मसाला निकालने के लिए बेस्ट माचिस का यूज़ किया है। अब मसाला निकालने के बाद हमने क्या करना है कि इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। आप एक पेपर ले लेना है और इसको इस तरीके से काट लेना है और जिस साइज़ के आपने पटाखे बनाने हैं उस तरीके के पीस काट कर ले लेने हैं। फिर आपने इसे चिपकाने के लिए ले लेना है फेविकोल या टेप, आप दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। और देखिए एक पीस लेना है और इसके अंदर मसाले को इस तरीके से भर लेना है और पेपर के खुले हिस्सों को अच्छे से बंद कर लेना है। देखिए इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। बस आपने पेपर को इस तरीके से बंद करना है कि मसाला बिल्कुल भी बाहर ना निकले। मसाले को अच्छे से कवर करने के बाद आपने क्या करना है कि फेविकोल ले लेना है या टेप और इसे अच्छे से चिपका देना है। तो मैंने यहाँ पे फेविकोल का ही इस्तेमाल किया है। तो देखिए दूसरे तरीके का पटाखा भी बनकर तैयार है। जितने भी पटाखे आपने बनाने हैं इस तरीके से आप तैयार कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप उन्हें राउंड शेप दें, जो भी आपको शेप अच्छा लगे आप उस तरीके का शेप दे सकते हो। अब देखिए मैंने पेपर के ऊपर मसाला रखा है और फिर मसाले के ऊपर पेपर। आप इस तरीके से भी इस पटाखे को बनाकर तैयार कर सकते हो। फ्रेंड्स यकीन मानिए ये पटाखे हंड्रेड परसेंट वर्क भी करते हैं। मैं आपको वीडियो के लास्ट में इन्हें जलाकर भी बताऊंगी। तो देखिए इस तरीके से आपने पेपर के अंदर मसाला भरना है और फिर अच्छे से मसाले को कवर कर लेना है और फिर फेविकोल से चिपका देना है। इस तरीके से आपने इन पटाखों को बनाकर तैयार कर लेना है, आपने जितने भी बनाने हैं। मैंने आपको तीन तरीके बताए, आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको सबसे बढ़िया तरीका कौन सा लगा। तो फ्रेंड्स अब हमारे पटाखे बन चुके हैं। चलिए अब मैं आपको इनको जलाकर भी बताती हूँ कि ये कितने अच्छे तरीके से जलते हैं। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके के hathoda bam घर में बनाएंगे तो बच्चे देख के खुश हो जाएंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.